दोस्तों, Paytm Ban के बैलेंस को अपने दूसरे अकाउंट पर ट्रांसफ़र करने के लिए आज का ये वीडियो आप सभी लोग को काफ़ी ज़्यादा हेल्प करेगा। कल से 15 मार्च, कल से Paytm Ban जो है वो पूरी तरीके से बंद हो जाएगा। आप Paytm Ban पर कोई सा भी पैसा को कल से रख नहीं पाओगे। तो अगर आपके Paytm Ban पे कोई सा भी बैलेंस पड़ा हुआ है तो जल्दी से आप उस बैलेंस को अपने दूसरे किसी अकाउंट पर ट्रांसफ़र कर लें। जैसे कि यहाँ पर मैं अभी अपने Paytm से अपने PhonePe पर बैलेंस को ट्रांसफ़र करूँगा। तो इसके लिए सबसे पहले आपको करना क्या है, सबसे पहले आप अपना Paytm को ओपन करेंगे। तो यहाँ पर मेरा जो Paytm है वो यहाँ पर ओपन हो चुका है। सिंपली आपको बैंक अकाउंट वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है, देन आपका पिन डालकर यहाँ से इसे लॉगिन कर लेना है। तो चलिए मैं यहाँ से इसे सबसे पहले लॉगिन कर लेता हूँ। तो आप देख सकते हैं मेरे जो Paytm Ban का अकाउंट है वो यहाँ पर ओपन हो चुका है और अभी भी मेरे इस पर नौ सौ रुपया पड़ा है। कल से पहले मुझे इस बैलेंस को अपने किसी भी अकाउंट पर ट्रांसफ़र कर लेना है। तो इसके लिए मुझे क्या करना है, आप यहाँ पर देख सकते हैं मेरा जो बैलेंस है वो यहाँ पर नौ सौ रुपये शो कर रहा है। तो चलिए अब हम इसको करेंगे अपने दूसरे किसी अकाउंट पर ट्रांसफ़र। तो इसके लिए यहाँ पर हमें काफ़ी सारा ऑप्शन मिल जाता है, स्कैन एंड पे का भी ऑप्शन मिलता है और आप चाहे तो यहाँ पे किसी भी नंबर को डायल कर कर किसी भी नंबर पर आप इस बैलेंस को भेज सकते हैं। आप किसी अकाउंट पर भी इसको भेज सकते हैं। तो यहाँ पर मैं स्कैन एंड पे करने वाला हूँ। तो इसके लिए सिंपली मुझे स्कैन पर क्लिक करना है। देन यहाँ पर हमें कैमरा का परमिशन देना है। कैमरा का परमिशन आपका पहले से ही दिया हुआ होगा तो ये ऑप्शन आपको नहीं आएगा। तो यहाँ पर मेरे पास है एक क्यूआर कोड जो कि मेरे PhonePe का क्यूआर कोड है। तो यहाँ पर सिंपली मैं PhonePe का क्यूआर कोड को यहाँ से कुछ इस तरीके से स्कैन करूँगा। उसके बाद मेरा जो बैलेंस का ऑप्शन है वो यहाँ पर आ चुका है। तो मेरे Paytm पर अभी नौ सौ रुपये बैलेंस था तो सिंपली मैं यहाँ से नौ सौ रुपये को टाइप कर देता हूँ। उसके बाद यहाँ से मैं इस पर क्लिक करता हूँ। जैसे आप इस पर क्लिक करेंगे आपका यहाँ पर Paytm Ban का ऑप्शन आ जाएगा। सिंपली आपको पे सिक्योरली पर क्लिक करना है और यहाँ से आप अपना यूपीआई पिन डालेंगे। यूपीआई पिन देने के साथ ही साथ आपका जो Paytm पर बैलेंस था वो आपने जिस पे ट्रांसफ़र किया उस पे चला जाएगा। तो दोस्तों आप देख सकते हैं मेरा जो बैलेंस है वो सक्सेसफुली ट्रांसफ़र हो चुका है।